Hello everyone, design of steel structure में रिवेट ज्वाइंट, वेल्ड ज्वाइंट और मशीनरी स्ट्रक्चर पढ़ने के बाद आज हम अपना लास्ट टॉपिक शुरू करेंगे, bolted connection. क्योंकि डिप्लोमा के सिलेबस में bolted connection तो दे दिया है लेकिन चैप्टर उसका एक भी नहीं दिया है, है ना। तो उसको हम अपने लेक्चर में धीरे धीरे ख़त्म कर देंगे। तीन चार पाँच लेक्चर आने वाले हैं बोल्ट कनेक्शन का। तीन चार पाँच लेक्चर देखने के बाद आपका बोल्ट से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, ठीक है। तो बातें ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। क्या पढ़ना है हमको आज? bolted connection, है ना। क्या पढ़ेंगे आज हम? Bolted connection. सबसे पहले पढ़ेंगे हम टाइप ऑफ बोल्ट, है ना। क्या पढ़ना है हमको? टाइप ऑफ बोल्ट, यानी बोल्ट के प्रकार। अब बोल्ट के प्रकार हम किस बेसिस पे देखेंगे? Type of bolt basis, basis of action of, action of load transfer, है ना। किसके आधार पे देखेंगे हम? लोड ट्रांसफर के आधार पे बोल्ट कितने प्रकार के होते हैं। तो बताइए, बोल्ट ट्रांसफर के आधार पे, लोड ट्रांसफर के आधार पे बोल्ट हम, बोल्ट हमको मिलेंगे कितने प्रकार के मिलेंगे हम बता रहे हैं। सबसे पहले मिलेगा बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट। क्या मिलेगा? बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट, है ना। दूसरा क्या मिलेगा आपका? फ्रिक्शन टाइप। क्या मिलेगा? फ्रिक्शन टाइप, ठीक है। अब बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट भी कितने प्रकार से मिलते हैं आपके? दो प्रकार से। बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट कितने प्रकार से मिलेंगे? दो प्रकार से। पहला होगा आपका इसमें ब्लैक बोल्ट, है ना, नाम सुने होंगे आप लोग। क्या मिलेगा आपको? ब्लैक बोल्ट। इसे हम लोग कहते हैं अनफिनिश्ड बोल्ट। क्या कहते हैं इसे? हम कहते हैं अनफिनिश्ड बोल्ट, या इसे कहते हैं हम लोग ऑर्डिनरी बोल्ट। क्या कहते हैं हम लोग? ऑर्डिनरी बोल्ट। दिखाई दे रहा है किनारे तक, ठीक है, यानी नहीं दिखाई दे रहा है, सुन लीजिए। ब्लैक बोल्ट, अनफिनिश्ड बोल्ट, या फिर इसी का नाम होता है आपका ऑर्डिनरी बोल्ट। दूसरा टाइप क्या होता है बियरिंग का? फिनिश्ड बोल्ट। क्या होगा आपका? फिनिश्ड बोल्ट। और होता है आपका टर्न्ड बोल्ट, टर्न्ड बोल्ट, है ना। तो ये दो किसके प्रकार के होते हैं? बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट। अभी हम एक ही देख के देखेंगे कि बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट क्या होते हैं या फिर फ्रिक्शन टाइप ऑफ बोल्ट क्या होता है। फ्रिक्शन टाइप ऑफ बोल्ट में होता है आपका H S F G bolt. क्या होता है आपका? H S F G bolt, यानी high, high strength, High strength friction, high strength friction grip bolt, है ना। क्या हो जाएगा आपका high strength friction grip bolt, ये क्या हो जाएगा आपका फ्रिक्शन टाइप बोल्ट। अब एक समझिएगा, अब बेयरिंग टाइप ऑफ बोल्ट में क्या होता है, इसमें लोड का ट्रांसफ़र, नाम से लग रहा होगा आपका, लोड और ट्रांसफ़र होगा ना, वो किस एक्शन से होगा, बियरिंग एक्शन से। जो लोड का ट्रांसफ़र होगा किस एक्शन से होगा, बियरिंग एक्शन से। देखिए फ्रिक्शन में क्या होगा, लोड का ट्रांसफ़र, लोड ट्रांसफ़र किस एक्शन से होगा आपका, फ्रिक्शन से, है ना। दोनों के नाम में ही छुपा हुआ है इसका मतलब, यानी बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट में लोड का ट्रांसफ़र किस एक्शन से होगा, बियरिंग एक्शन से। जबकि फ्रिक्शन बोल्ट, फ्रिक्शन टाइप में लोड का ट्रांसफ़र कैसे होगा आपका, फ्रिक्शन एक्शन से होगा। तो वही फ्रिक्शन तो सबको समझ आ रहा होगा, है ना। जब दो मटेरियल कंटेक्ट करेंगे, एक दूसरे पर कंटेक्ट है और फिसलना चाहेंगे तो फ्रिक्शन उत्पन्न होगा। बियरिंग को समझते हैं, पिछले वीडियो में कई वीडियो में बियरिंग को देख भी चुके हैं, थोड़ा और देख लेते हैं। हाँ जैसे समझिएगा, एक मेंबर ए हो गया और दूसरा मेंबर नीचे हो गया, है ना। ये नीचे वाला कोई और मेंबर है, ये बराबर भी हो सकता है और बड़ा भी छोटा हो सकता है, है ना। जैसे समझिए एक मेंबर ए हो गया और नीचे का एक मेंबर हो गया, या फिर एक मेंबर ए हो गया और एक अगला मेंबर ए हो गया, ये किसी भी तरह हो सकता है ना। दोनों सेम लंबाई चौड़ाई का सेम डायमेंशन का हो सकते हैं या फिर दोनों अलग अलग डायमेंशन का हो सकते हैं। इस पर हम क्रॉस सेक्शन ले लें, यानी ए एक्स वन एक्स वन ले लें, यहाँ भी ले रहे हैं एक्स वन और एक्स वन। इन दोनों के कंटेक्ट पोर्शन पे भी हम ले रहे हैं आपका एक्स टू और एक्स टू। इन दोनों के कंटेक्ट पोर्शन पे कितना ले रहे हैं, एक्स टू और एक्स टू, ठीक है। यदि इसका हम देखें प्लान देखें टॉप से, टॉप से देखेंगे क्या दिखाई देगा, ए बाई फुटिंग है, मान लेते हैं फुटिंग है, फुटिंग का दिख जाएगा। उसके बीच में क्या दिखेगा आपका, मान ले रहे हैं कॉलम है, कॉलम दिख गया, ए हो जाएगा और ए क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। इसका प्लान देखेंगे तो सेम इसी तरह दिख जाएगा, ए हो जाएगा, ए क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब प्रतिबल बराबर होता है आपका बल बटा क्षेत्रफल, है ना। यानी कहाँ का प्रतिबल की हम बात कर रहे हैं, यक्स यक्स का, है ना। प्रतिबल कहाँ की बात कर रहे हैं, यक्स यक्स का। सिग्मा, सिग्मा मतलब होता है आपका नॉर्मल स्ट्रेस, है ना। स्ट्रेस कितने प्रकार के होते हैं हम बता दे रहे हैं। स्ट्रेस कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार से, नॉर्मल स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस और दूसरा क्या होता है आपका शियर स्ट्रेस, है ना। दूसरा क्या होता है आपका शियर स्ट्रेस। अब नॉर्मल स्ट्रेस को किससे दिखाते हैं, सिग्मा से। शियर स्ट्रेस को किससे डिनोट करते हैं हम लोग, टाउ से। किससे डिनोट करते हैं, टाउ से। अब नॉर्मल स्ट्रेस तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका एक्सियल, एक्सियल नॉर्मल स्ट्रेस। दूसरा क्या होता है आपका बेंडिंग नॉर्मल स्ट्रेस, है ना, या फिर एक्सियल को हम डायरेक्ट भी बोल सकते हैं। और थर्ड होता है आपका बियरिंग नॉर्मल स्ट्रेस। अब हम यहाँ ये नहीं बताएंगे नॉर्मल स्ट्रेस कब उत्पन्न होगा, एक्सियल, बेंडिंग और बियरिंग। बस हमको आपको ये बताना था सिग्मा यहाँ आया था, यहाँ भी हम सिग्मा लिखे थे। तो नॉर्मल स्ट्रेस एक तरह से क्या होता है आपका, बियरिंग स्ट्रेस होता है, है ना। नॉर्मल स्ट्रेस एक तरह से क्या मिलेगा आपका, बियरिंग स्ट्रेस मिलेगा। शियर स्ट्रेस कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। एक होता है आपका direct stress, direct shear stress जो बीम में मिलता है, और दूसरा होता है आपका इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस जो कहाँ मिलता है आपका, शाफ्ट वगैरह में मिलता है, है ना। शाफ्ट वगैरह में कौन सा स्ट्रेस मिलता है आपका, indirect bearing indirect shear stress, और बीम वगैरह में डायरेक्ट शियर स्ट्रेस मिलता है। तो बियरिंग स्ट्रेस किस तरह का है, नॉर्मल स्ट्रेस है। यानी हम नॉर्मल स्ट्रेस देखें, ऊपर से हम लगा दे रहे हैं पी फोर्स, कितना लगा दे रहे हैं पी फोर्स, तो यक्स यक्स वन पे क्या होगा, यक्स वन यक्स वन पे बल अपान क्षेत्रफल कितना है, ए बी, है ना। यहाँ का क्षेत्रफल, इस यहाँ का क्षेत्रफल क्या है, ए बी। जबकि सिग्मा हम कहाँ का देख रहे हैं, एक्स टू एक्स टू का देखें तो बल बटा क्षेत्रफल, अभी भी हमको क्षेत्रफल क्या मिलेगा, ए बी ही मिलेगा। यहाँ का क्षेत्रफल ए बी या फिर यहाँ का क्षेत्रफल ए बी। इसको कहते हैं हम लोग, इसको कहते हैं एक्सियल, एक्सियल कंप्रेसिव स्ट्रेस, है ना। क्या कहेंगे, कंप्रेसिव स्ट्रेस यानी संपीड़न प्रतिबल। लेकिन इसको हम कहेंगे क्या, बियरिंग स्ट्रेस। इसको हम लोग क्या कहते हैं, बियरिंग स्ट्रेस। बात को समझ रहे हैं, यानी एक कंप्रेशन स्ट्रेस एक ही मेंबर के जब एक ही मेंबर के अंदर उत्पन्न होगा उसे हम क्या कहेंगे, कंप्रेशन स्ट्रेस। लेकिन जहां भी आपके दो मेंबर मीट करेंगे, तो जहां दो मेंबर कंटेक्ट करेंगे उस कंटेक्ट पोर्शन पे कौन सा स्ट्रेस उत्पन्न होगा आपका, बियरिंग स्ट्रेस, है ना। तो बियरिंग स्ट्रेस कहाँ उत्पन्न होगा, जब भी मेंबर, यानी समझिएगा बियरिंग स्ट्रेस कहाँ, bearing type of bolt, bearing type of bolt में आपको इतना क्लियर हुआ होगा कि बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट में जो बोल्ट होगा वो मेंबर प्लेट या फिर जो भी स्ट्रक्चर होगा, यानी बोल्ट होगा वो मेंबर से कंटेक्ट कर रहा होगा। क्लियर हुआ होगा, क्योंकि बियरिंग वहीं उत्पन्न होगा जहां दो डिफरेंट मटेरियल या फिर मेंबर कंटेक्ट करते हो, जहां दो डिफरेंट मेंबर कंटेक्ट करते हो, ठीक है। तो बोल्ट यानी प्लेट से कंटेक्ट करेगा, कंटेक्ट करेगा तभी बियरिंग उत्पन्न होगा। यानी आप देखेंगे बियरिंग स्ट्रेस एक तरह से कौन सा स्ट्रेस है, संपीड़न प्रतिबल। यानी धारण प्रतिबल एक तरह से कौन सा है आपका, संपीड़न प्रतिबल, है ना। यानी जहां संपीड़न प्रतिबल उत्पन्न होगा वहीं क्या उत्पन्न होगा आपका, बियरिंग स्ट्रेस, ठीक है। बियरिंग जैसे समझिएगा, कहने का मतलब जो एक्सियल होता है ना वो टेंशन भी हो जाएगा, कंप्रेशन भी हो जाएगा। जैसे एक्सियल देखिए, इस पे हम दबा देंगे इसके अक्ष पे एक्सियल कंप्रेशन, इस पे हम खींच देंगे एक्सियल टेंशन। बेंडिंग, जैसे ही बेंडिंग होगा आप जानते हैं ऊपर कंप्रेशन नीचे टेंशन, लेकिन बियरिंग में टेंशन कंप्रेशन नहीं होने वाला है, क्योंकि बियरिंग टेंशन में मिलेगा ही नहीं, बियरिंग कब मिलेगा, हमेशा कंप्रेशन में मिलेगा, ठीक है।
तो कंप्रेशन स्ट्रेस यानी बियरिंग स्ट्रेस एक तरह से कौन सा स्ट्रेस है, कंप्रेशन स्ट्रेस है। जितना आपको समझ आया होगा, कहने का मतलब हम अभी तक आपको यही समझा रहे थे बियरिंग स्ट्रेस, यानी बियरिंग स्ट्रेस पढ़ने के बाद इतना आपको आइडिया लगा होगा कि बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट में बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट वहीं मिलेगा जहां दो डिफरेंट मेंबर एक दूसरे से क्या होंगे, कांटेक्ट में होंगे। फ्रिक्शन तो आपको समझ ही आ रहा है। चलिए कुछ फिगर बताते हैं इसका, है ना, वन बाय वन पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट। क्या पढ़ना हमको, बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट। जैसे समझिए ये हो गया आपका एक लैप ज्वाइंट, है ना, हम किसका फिगर बना रहे हैं आपका, लैप ज्वाइंट का, ठीक है। इस पर लग गया एक फोर्स पी इधर लगा और फोर्स पी कहाँ लगा, इधर लगा। इसकी मोटाई है आपका टी वन, आपको पता होगा हम साइड व्यू देख रहे हैं ना, तो क्या दिखाई देगा, मोटाई दिखाई देगा टी वन और टी टू। इसके बीच में हमको क्या लगाना है आपका, यह लग बता रहे हैं हम होल, एक किसकी मोटाई, ये होल का हो गया आपका व्यास, है ना, क्या हो गया ये होल का व्यास। यदि हम इसका प्लान देखें तो प्लान कैसे बनेगा, ये हो गया ये वाला मेंबर, है ना, ऊपर का प्लेट, ये वाला मेंबर हो गया, और इसी के नीचे ये वाला दिखेगा डॉटेड, ठीक है। इंजीनियरिंग ड्राइंग के नियम से हम बना दिए इसका प्लान। अब इसका जब होल का देखेंगे तो होल का व्यास दिख जाएगा, है ना, होल का क्या दिख गया, व्यास दिख गया। अब समझिएगा, अब इसमें हम जब भी रिवेट डाल, एक सॉरी रिवेट नहीं बोल्ट डालेंगे तो देखिए हम पहला दूसरा क्या बताए थे, फ्रिक्शन टाइप, है ना, यही समझ लीजिए। यानी बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट में क्या होगा कि एक यानी जो बोल्ट होगा अन्य मेंबर से कंटेक्ट में आएगा, लेकिन फ्रिक्शन टाइप ऑफ बोल्ट में बियरिंग स्ट्रेस नहीं उत्पन्न होगा। यानी फ्रिक्शन टाइप ऑफ बोल्ट क्या होगा, अपने चारों तरफ ना क्लियर क्लियरेंस लेकर चलेगा, मेंटेन करते हुए चलेगा। अभी देखिएगा यहाँ समझ आएगा। अब जैसे समझिए, अब इसमें हम क्या इंसर्ट करेंगे, बोल्ट को इंसर्ट करेंगे, है ना, किसको इसका इंसर्ट करेंगे, बोल्ट को। अब देखिए हम क्या इंसर्ट कर दिए इसमें, बोल्ट इंसर्ट कर दिए। क्या इंसर्ट कर दिए हम, बोल्ट, है ना, ये क्या इंसर्ट कर दिए हम, बोल्ट।
ठीक है, आपको समझ आ रहा होगा। सबसे पहले डाटेड में क्या बनाए हम, डाटेड में क्या बनाए हैं, होल का व्यास, है ना। डाटेड में क्या बनाए हैं हम, होल का व्यास बनाए हैं, और उसके बीच में हम क्या लगाए हैं, बोल्ट को। तो आपको क्या देखने के मिल रहा है कि बोल्ट और समझिए बोल्ट और होल के व्यास के बीच में क्या है, गैप है। यहाँ समझिए क्लियर होगा, यानी ये क्या है, एक, एक क्या बना दिए हम, बोल्ट लगा दिए। क्या लगा दिए, बोल्ट। बाहर वाला गोला क्या है आपका, होल का व्यास, अंदर वाला गोला क्या है आपका, बोल्ट का व्यास। तो इसके बीच में जो गैप है ना, यानी बोल्ट हो गया ए, समझिए ए हो गया आपका, जो हम कलर कर दिए, ए हो गया आपका बोल्ट, ए हो गया आपका, ए क्या हो गया आपका, ए हो गया आपका होल, ए हो गया बोल्ट। इसके बीच में ये जो है ना, ये दोनों गैप है, इसी को हम लोग कहते हैं क्लियरेंस। क्या कहेंगे हम लोग, क्लियरेंस कहेंगे। ठीक है, अब समझिएगा अभी क्या हुआ है, गैप के बीच में यानी होल के बीच में क्या लगा दिया है, बोल्ट को। जैसे ही बोल्ट लगा उसके बाद जैसे ही लोड आएगा, अब ये पी लोड इस वाले मेंबर को किधर खींचेगा, इधर खींचना चाहेगा, है ना। पी लोड इस वाले मेंबर को यानी टी वन प्लेट की मोटाई को इधर खींचेगा, और पी, पी वाला लोड इस टी टू को क्या किधर खींचेगा, इधर खींचना चाहेगा। जैसे वो इधर खींचेगा क्या हो जाएगा, ये मेंबर इधर जाएगा, है ना। जैसे ही इधर खींचेगा ये वाला पोर्शन इधर खींचेगा और इसमें क्या हो जाएगा, ये सट जाएगा, है ना। ये वाला जैसे उसको उधर खींचेगा, ये वाला देखते हैं, मेरे यहाँ रेड इंक ही नहीं मिल रहा है, ठीक है, नहीं तो रेड से ज़्यादा क्लियर होता है, ठीक है, देखते चलता रहा। ये क्या हो जाएगा, इसमें कंटेक्ट हो जाएगा, है ना। अब आपको समझ आएगा, है ना। यानी जैसे ही क्या हुआ, लैप जोड़ के बाद जैसे लोड लगाना, ये इधर क्या हो गया, स्लिप हो गया, इधर क्या हो गया, थोड़ा सा स्लिप हुआ। जैसे ही स्लिप हुआ, ये वाला पोर्शन क्या हो गया, कंटेक्ट में आ गया। वैसे नीचे वाला किधर स्लिप हुआ, उधर स्लिप हुआ, तो ये वाला पोर्शन कंटेक्ट में आ गया, है ना। अब बताइए, ये जो बोल्ट है वो इस प्लेट से कंटेक्ट में है, तो कंटेक्ट वाले पोर्शन पे आपका कौन सा स्ट्रेस उत्पन्न होगा, बियरिंग स्ट्रेस, है ना। कंटेक्ट वाले पे कौन सा स्ट्रेस उत्पन्न होगा आपका, बियरिंग स्ट्रेस उत्पन्न होगा। यानी यहाँ और यहाँ क्लियर है आपका बियरिंग स्ट्रेस उत्पन्न होगा। अब समझिएगा, अब समझिए, यदि हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएं, इस बोल्ट का क्या बना रहे हैं, फ्री बॉडी डायग्राम, तो कैसा बनेगा समझिएगा। ये ऊपर वाला बोल्ट हो गया, यानी ऊपर वाला टी वन वाला पोर्शन, है ना। ये हो गया आपका टी वन वाला पोर्शन, नीचे क्या हो गया आपका टी टू वाला पोर्शन, ठीक है। ये ऊपर वाला पोर्शन हो गया, नीचे क्या हो गया आपका टी टू वाला पोर्शन हो गया। अब क्या करेंगे, इस पे देखिए इस तरह लोड लगा है, है ना, किस तरह लोड लगा है, इस तरह, तभी तो इस प्लेट को उधर खींचा है, उसके बाद इधर लग गया। यानी ए लोड कितना है पी, ए लोड कितना है पी, है ना। पी लोड उधर खींच रहा था, पी लोड लोड इधर खींच रहा था। उसके बाद समझिएगा इसके जो कंटेक्ट, दोनों प्लेट के जो कंटेक्ट सरफेस हैं, दोनों प्लेट के जो कंटेक्ट सरफेस हैं वहाँ भी एक स्ट्रेस लगेगा, शियर स्ट्रेस, है ना। इधर लग जाएगा आपका शियर स्ट्रेस, ठीक है। इन्हें समझिएगा, जब दो प्लेटें हैं तो इधर जब खिसक रही है तो ज़्यादा लोड लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, जब ज़्यादा लोड लगाएंगे, जैसे समझिएगा ये दोनों मार्कर है, एक जगह क्या है फिक्स है, लेकिन ज़्यादा लोड लगाएंगे तो भाई यहाँ से तो क्या लग रहा है, यहाँ क्या लग रहा है आपका बियरिंग, है ना, नीचे वाले में यहाँ बियरिंग, ऊपर वाले में यहाँ बियरिंग, लेकिन ज़्यादा लोड लगाएंगे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ज़्यादा लोड लगाएंगे तो यहाँ से टूट जाएगा। यानी जहाँ ये ज्वाइंट हुआ है, है ना, जहाँ ये दोनों प्लेटें मिल रही हैं, तो ज्वाइंट जहाँ टूट गया तो टूटा तो टूटता किसके लिए है, कटता किसके कारण है, आपका शियर के वजह से। यानी ये जो पोर्शन है जहाँ दोनों प्लेटें मिली हैं वहाँ कौन सा स्ट्रेस उत्पन्न होगा आपका, शियर स्ट्रेस उत्पन्न होगा। यानी हम कहेंगे जो P है ना वो बियरिंग फोर्स है, B क्या है आपका बियरिंग फोर्स है, लेकिन A क्या हो जाएगा, जो रेड वाला है वो आपका है शियर फोर्स। क्या हो गया आपका शियर फोर्स। यानी बोल्ट पे कितने फोर्स लग रहे हैं आपके, दो फोर्स लग रहे हैं, बियरिंग फोर्स उसकी वजह से बियरिंग स्ट्रेस उत्पन्न होगा, और लग रहा है आपका शियर फोर्स जिसके वजह से क्या होगा आपका शियर स्ट्रेस उत्पन्न होगा। इतना समझ आया होगा। इसको और अच्छे से क्लियर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, समझिए, हम ले रहे हैं आपका होल का व्यास कितना ले ले रहे हैं, मान लीजिए बीस एम एम। होल का व्यास कितना ले ले रहे हैं हम, मान लीजिए बीस एम एम। तो रिवेट का नॉर्मल, सॉरी बोल्ट का नॉर्मल व्यास हम रेंडमली डाटा ले रहे हैं, कितना ले लिए हम, अठारह एम एम ले लिए। कितना ले लिए हम, अठारह एम एम। अब क्या होगा, D naught minus D equal to कितना मिल गया, दो एम एम, है ना। यानी दो एम एम का क्या मिला हमको, क्लियरेंस मिला। दो एम एम का क्या मिला, क्लियरेंस मिला। यानी समझिए ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका कितना, ये हो गया आपका बीस एम एम, और इसका ये कितना हो गया, अंदर अंदर का कितना मिल गया आपको, अठारह एम एम। दो एम एम का क्या मिला, क्लियरेंस मिला है, तो एक एम एम का क्लियरेंस इधर और एक एम एम का क्लियरेंस इधर मिला है, है ना। समझ आ रहा होगा, एक एम एम का क्लियरेंस इधर मिला और एक एम एम का क्लियरेंस इधर मिला है, ठीक है। क्लियरेंस मतलब रिवेट का व्यास, यानी रिवेट का व्यास, सॉरी रिवेट पढ़ाते पढ़ाते रिवेट ही याद आता है। बोल्ट का व्यास और होल के व्यास के बीच में जो गैप है उसे क्या कहते हैं हम लोग, क्लियरेंस। तो एक एक एम एम का क्या मिल रहा है आपका, क्लियरेंस मिल रहा है, ठीक है।
अब देखिएगा ये क्या होता है, प्लेट इधर स्लिप किया है और वो प्लेट उधर स्लिप किया है, इसलिए बेयरिंग टाइप ऑफ बोल्ट को हम लोग कहते हैं स्लिप कनेक्शन। क्या कहते हैं हम लोग? स्लिप कनेक्शन, है ना। क्या कहते हैं? स्लिप कनेक्शन, है ना। यानी बेयरिंग टाइप ऑफ बोल्ट को क्या कहते हैं? स्लिप कनेक्शन, क्योंकि स्लिप करता है। अब समझिएगा, अब एक एम आप सोच सकते हैं कितना होता है, एक एम क्या होता है, बहुत ही छोटा वैल्यू होता है ना, तो उसके सरकने से कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपको समझ आया क्या, डी नॉट और डी यानी दो एम एम क्लियरेंस मिला, एक एम एम इधर सरका, एक एम एम इधर। हम आपसे पूछें, क्वेश्चन इसी तरह दे दें कि एक रिवेट का व्यास, होल का व्यास बीस एम एम है, क्वेश्चन समझिए अच्छे से, होल का व्यास बीस एम एम, बोल्ट का व्यास अठारह एम एम है, तो कितना एम एम जो होगा प्लेट वो स्लिप करेगा। क्वेश्चन एक बार और समझिएगा, होल का व्यास बीस एम एम, बोल्ट का व्यास कितना है आपका अठारह एम एम, तो स्लिप कनेक्शन में है ना दो एम एम का क्लियरेंस भी आपको दे देगा, तो प्लेट कितना एम एम स्लिप करेगा बताइए, दो एम एम करेगा कि दो से अधिक करेगा कि दो से कम करेगा। तो देखिएगा आपका जब इधर स्लिप किया है तो कितना एम एम स्लिप किया है, यही तो स्लिप किया है, है ना। कौन सा पोर्शन, बस ए पोर्शन स्लिप किया है, यानी कितना एम एम स्लिप करेगा, एक एम एम करेगा ना, एक ही पोर्शन तो एक ही तरफ तो स्लिप करेगा। तो क्लियरेंस आपका तो है दो एम एम, यानी बोल्ट के व्यास से अधिक आपका दो एम एम है क्या होल का व्यास, लेकिन मेंबर प्लेट कितना स्लिप कर रहा है, सिर्फ एक एम एम स्लिप कर रहा है ना, क्योंकि एक तरफ से स्लिप किया इधर का और एक इधर का किया है ना। या फिर का एक तरफ समझ गए, इधर क्या मिल गया, यानी सरकने के बाद एक तरफ मिल जाएगा दो एम एम और दूसरे तरफ मिल जाएगा आपका दो एम एम, है ना। इसलिए क्या है, इसी तरह हम देखते हैं क्या कि बियरिंग टाइप ऑफ बोल्ट कितने प्रकार से होते हैं आपके, दो दो प्रकार से, ब्लैक बोल्ट, अनफिनिश्ड, ऑर्डिनरी, और होता है आपका फिनिश्ड बोल्ट, टर्न बोल्ट होता है। अब समझिएगा, जैसे ये हो गया आपका बोल्ट, ये हो गया, ये क्या है आपका रफ है, ये क्या है आपका रफ है, तो ये कौन सा बोल्ट होगा आपका अनफिनिश्ड बोल्ट, है ना। ये कौन सा बोल्ट हो जाएगा आपका अनफिनिश्ड बोल्ट। एक दूसरा टाइप आपके पास बोल्ट है जो क्या है स्मूथ है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपका टर्न बोल्ट हो जाएगा। उसके उसके बोल्ट के साइड कैसे आपके स्मूथ है, तो वो कैसा बोल्ट हो जाएगा आपका फिनिश्ड बोल्ट, है ना। ये हो जाएगा आपका अनफिनिश्ड बोल्ट, ये क्या हो जाएगा आपका फिनिश्ड बोल्ट। ठीक है, क्या मिल जाएगा आपका अनफिनिश्ड बोल्ट और मिल जाएगा आपका फिनिश्ड बोल्ट। अब समझिएगा अनफिनिश्ड बोल्ट क्या होता है। अनफिनिश्ड बोल्ट क्या है, उसके सिरे क्या हैं आपके, रफ है यानी खुरदुरे हैं। तो आप बताइएगा अनफिनिश्ड बोल्ट लगाने में क्लियरेंस ज़्यादा रखना पड़ेगा कि फिनिश्ड बोल्ट लगाने में क्लियरेंस ज़्यादा रखना पड़ेगा? सोचिए क्या है, एक, एक क्या है साइड आपके खुरदुरे यानी रफ है और दूसरा का क्या है स्मूथ यानी फिनिश्ड है, तो किसमें क्लियरेंस ज़्यादा रखना पड़ेगा? तो आपको पता है जिसके किनारे क्या होते हैं आपके रफ होते हैं, उसको इंसर्ट करने में दिक्कत ना हो। अब देखिए क्लियरेंस, यहाँ क्लियरेंस रखने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। क्लियरेंस क्यों रखते हैं भाई हम? हम क्लियरेंस उसी लिए रखते हैं क्योंकि हम बोल्ट को आसानी से इंसर्ट कर दें। ठीक है, ऐसा नहीं क्लियरेंस रखने से स्ट्रक्चर मजबूत होगा या फिर क्लियरेंस रखने से फ़ायदा होगा, कुछ नहीं होता है। क्लियरेंस रखने से मजबूती नहीं मिलती, क्लियरेंस रखने से बस यही होता है कि स्ट्रक्चर में यानी होल में अच्छे से हम बोल्ट को इंसर्ट कर सकें, है ना। अब अनफिनिश्ड क्या होता है, अनफिनिश्ड बोल्ट और फिनिश्ड बोल्ट में अनफिनिश्ड बोल्ट को हम जब कनेक्शन में लगाएंगे तो उसके लिए क्लियरेंस क्या रखना पड़ेगा, ज़्यादा रखना पड़ेगा। अनफिनिश्ड बोल्ट हम को हमेशा क्या करते हैं, रीयूज करते हैं। अनफिनिश्ड बोल्ट का हमेशा क्या करते हैं हम लोग, रीयूज करते हैं। जैसे कि मान लीजिए, जैसे कि आपको शटरिंग वगैरह करना है, है ना, शटरिंग वगैरह देखे होंगे आजकल बोल्ट वगैरह का यूज़ करते हैं। तो जहाँ भी आपका रीयूज यानी बार बार खोलेंगे बंद करेंगे, वहाँ किसका यूज़ करते हैं हम लोग, अनफिनिश्ड का यूज़ करते हैं। ठीक है, या फिर टेम्परेरी स्ट्रक्चर के लिए, भाई टेम्परेरी है तो उसको भी तो खोलेंगे, तो टेम्परेरी स्ट्रक्चर के लिए भी किसका यूज़ करते हैं हम लोग, अनफिनिश्ड बोल्ट का। या फिर लो लोड के लिए, है ना, एक हल्के भार के लिए भी किसका बोल्ट का यूज़ करेंगे हम लोग, अनफिनिश्ड बोल्ट का। यानी जिसके किनारे क्या रहेंगे, खुरदुरे रहेंगे, उसके लिए क्लियरेंस क्या रखते हैं हम, ज़्यादा रखते हैं। अब फिनिश्ड बोल्ट में समझिएगा, फिनिश्ड बोल्ट हम हमेशा परमानेंट के लिए रखते हैं, है ना। किसके लिए रखते हैं हम लोग, परमानेंट स्ट्रक्चर या फिर हैवी लोड। जहाँ भी हमको हैवी लोड लगाना रहेगा। अब ये बात जानते हैं कि क्लियरेंस कितना होता है आपका, क्लियरेंस, क्लियरेंस जो होता है ना वो फिनिश्ड में, फिनिश्ड के लिए हम क्या बताए थे, फिनिश्ड के लिए क्लियरेंस कम रखते हैं, है ना। फिनिश्ड के लिए क्लियरेंस क्या रखते हैं हम लोग, कम रखते हैं, रखते हैं दशमलव एक पाँच एम एम से लेकर के दशमलव पाँच जीरो एम एम तक। देख रहे हैं ना कितना कम क्लियरेंस है, कितना कम क्लियरेंस है, दशमलव पाँच एम एम।
अब बताइए, बहुत लोगों के दिमाग में आएगा सर फिसलेगा तो जर्क वगैरह, झटका या फिर कोई और चीज़ ना उत्पन्न हो जाए। अब बताइए भाई, मैक्सिमम यदि हम दशमलव पाँच एम एम क्लियरेंस रख दें फिनिश्ड बोल्ट में, तो भाई इसका जिक्र ही नहीं करेंगे ना, ये तो कहाँ रीयूज यानी टेम्परेरी स्ट्रक्चर के लिए ना, ये हम इसके लिए थोड़ी डरना है, तो टेम्परेरी यूज है। हम परमानेंट की बात करेंगे फिनिश्ड का हैवी लोड के लिए, तो उसमें मैक्सिमम कितना रख सकते हैं हम लोग, दशमलव पाँच एम एम क्लियरेंस रख सकते हैं। कितना क्लियरेंस रखेंगे हम, दशमलव पाँच एम एम, ठीक है। यानी दशमलव पाँच एम एम क्लियरेंस रखने के बाद आपको इतना पता है कि स्लिप कितना करेगा। बताइए तो दशमलव पाँच एम एम क्लियरेंस रखे हैं, स्लिप कितना करेगा, कनेक्शन स्लिप कितना करेगा करेगा बताइए कितना करेगा। हम बताए थे ना आधा ही करेगा, तो दशमलव दो पाँच एम एम। बताइए अब दशमलव दो पाँच एम एम कोई वैल्यू होती है क्या, कितना कम स्लिप कर रहा है, है ना। दिमाग में आप लोगों को शुरू शुरू में आ रहा था कि सर स्लिप करेगा तो कोई नुकसान होगा, कितना स्लिप कर, करने करेगा आपका दशमलव दो पाँच, इससे कम ही स्लिप करेगा क्योंकि तो मैक्सिमम क्लियरेंस हम रखे हैं, है ना। तो आपको समझ आया होगा। तो फिनिश्ड बोल्ट का यूज किसमें करेंगे हम, उसके पहले हम ये भी समझते हैं, समझिएगा। हम कहें कि बोल्ट का कितना एरिया कंटेक्ट में है, बोल्ट का कितना एरिया आपका कंटेक्ट में है, प्लेट के बोल्ट का कितना एरिया कंटेक्ट में है, पाई डी या फिर पाई डी बाई टू। तो आप कहेंगे sir pi D by two area contact में, क्यों? क्योंकि भाई ये बोल्ट है तो यही एरिया तो आधा ही एरिया तो कंटेक्ट में है, इधर का आधा है और इधर के एरिया, यानी पूरा इस तरह क्या है, इस तरह चारों तरफ से कंटेक्ट में नहीं है, कैसा है बस इसी तरह है ना। तो कंटेक्ट के एरिया कितना है आपका पाई डी बाई टू मिलेगा, ठीक है। तो सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना, इसलिए सबको अलग से नोट करिएगा आप लोग। तो हम यहाँ यहीं थे, फिनिश्ड बोल्ट कहाँ यूज़ करते हैं, परमानेंट स्ट्रक्चर या फिर हैवी लोडिंग के लिए। उसके बाद मार्केट में क्या मिलता है आपका, इसका जो व्यास होता है ना वो मिलेगा आपका यम, कैसे मिलेगा आपका यम फाइव से लेकर के यम थर्टी सिक्स व्यास का, ठीक है ना। ये नहीं कहेगा वो यम ट्वेंटी, ऐसा उसको नहीं देगा कि एक बोल्ट है जिसका व्यास बीस एम एम है, है ना। अब क्या कहेगा आपका एक एम ट्वेंटी प्रकार का क्या है बोल्ट है, तो उसका व्यास कितना मिल गया आपको, नॉर्मल व्यास ट्वेंटी एम एम। और कह देगा आपका एम फिफ्टी ट्वेंटी टू है ना, तो आपको पता हो गया कि उसका व्यास कितना मिल गया आपका ट्वेंटी एम एम, ठीक है। देखिए एक में इसमें एक और क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई इसका ग्रिप लेंथ कितना है, ठीक है। क्या पूछ देगा इसमें कि ग्रिप लेंथ कितना है, तो ग्रिप लेंथ क्या होता है, यानी बोल्ट का वो पोर्शन जो कंटेक्ट में रहता है, जो प्लेट के कंटेक्ट में रहता है उसे कहते हैं हम लोग ग्रिप लेंथ। तो इसमें ग्रिप लेंथ कितना मिल जाएगा आपका, ग्रिप लेंथ मिलेगा टी वन और टी टू, क्योंकि टी वन पोर्शन इधर कंटेक्ट में और टी टू पोर्शन उधर कंटेक्ट में। जनरली समझना है ग्रिप लेंथ क्या होगा, यानी बोल्ट का वो पोर्शन जो प्लेट के कंटेक्ट में रहता है ना। तो क्या इसमें क्या मिल जाएगा आपका T one plus T two, ठीक है। अब यहाँ इतना समझने के बाद एम ट्वेंटी फिफ्टी यानी रिवेट का नॉमिनल डाया समझने के बाद हम क्या समझेंगे आप कि प्रॉपर्टी क्लास क्या होता है, ठीक है। क्या समझना हमको, एक ग्रेड होता है प्रॉपर्टी क्लास, मतलब जो बोल्ट का ग्रेड होता है उसे हम लोग प्रॉपर्टी क्लास कहते हैं। जैसे प्रॉपर्टी क्लास, प्रॉपर्टी क्लास, अरे देखिए spelling, property class, property class यानी क्या डिनोट करता है, स्ट्रेंथ डिनोट करता है, किसका, बोल्ट का, कि बोल्ट का स्ट्रेंथ हाई है कि लो है। जैसे क्या होता है, आप RCC में पढ़े होंगे एम ट्वेंटी एम फिफ्टी, तो एम देखते हैं ना उसके एम ट्वेंटी फिफ्टी करने से पता चल जाएगा एक किस ग्रेड का है, ठीक है। तो इसी तरह आपका जो बोल्ट होता है उसको किसके किससे दिख बोलते हैं हम लोग, प्रॉपर्टी क्लास से, यानी बोल्ट का ग्रेड दिखाता है। इस समय पता करते हैं बोल्ट आपका लो स्ट्रेंथ का है कि हाई स्ट्रेंथ का है, है ना। जैसे हम कहते हैं प्रॉपर्टी क्लास के, सब पहले समझिए प्रॉपर्टी क्लास कहाँ से कहाँ तक यूज होता है। मिलेगा आपका तीन दशमलव छः से लेके दस दशमलव नौ तक, है ना। और चार दशमलव छः क्या करते हैं हम लोग, मोस्टली यूज करते हैं। यानी अब कहीं बोल्ट नॉर्मली यानी जनरल कंडीशन में हम किस प्रॉपर्टी क्लास का बोल्ट यूज करते हैं, फोर पॉइंट सिक्स का, है ना। किस प्रॉपर्टी क्लास का हम बोल्ट यूज करते हैं, फोर पॉइंट सिक्स का। हम कहते हैं कि फोर पॉइंट सिक्स में एफ यू बी क्या है, या फिर कहते हैं आपका एफ वाई बी क्या है, है ना। आपके लिए दोनों नया टर्म हो गया, एफ यू बी और F Y B. Property class यानी क्या बताता है, बोल्ट का ये ग्रेड दिखाता है। क्या दिखाएगा आपका, बोल्ट का ग्रेड, यानी बोल्ट आपका जो स्ट्रेंथ बोल्ट है, बोल्ट है उसका स्ट्रेंथ कितना है, ठीक है ना। बोल्ट का लो स्ट्रेंथ का है कि हाई स्ट्रेंथ का है, यानी बोल्ट का ग्रेड दिखाएगा। प्रॉपर्टी क्लास कुछ भी दे सकता है, सबसे मोस्टली ज़्यादा यूज कौन सा होता है, फोर पॉइंट सिक्स। अब फोर पॉइंट सिक्स में दो कंडीशन मिलेगा, दो वर्ड मिलेंगे, एफ यू बी और एफ वाई बी। तो एफ यू बी को कहते हैं हम लोग, एफ यू बी कहते हैं अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ, है ना। क्या हो जाएगा आपका, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ बोल्ट या अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ। ये क्या हो जाएगा आपका, एफ वाई बी क्या हो जाएगा, यील्ड टेंसाइल स्ट्रेंथ, जी टी एच, ठीक है। यानी एफ यू बी क्या है कि अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या होता है आपका 4.6 का मिल जाएगा आपका 400, है ना। ये पहला वाला, पहला वाला पॉइंट कितना मिल जाएगा 400 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, ठीक है। जबकि अभी बता रहे हैं इसका मतलब क्या है, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ का मतलब क्या हो जाएगा आपका, मिल जाएगा आपका दशमलव छः, दशमलव छः यानी बाद वाला और 400 से गुणा कर देंगे आप, तो क्या हो जाएगा आपका 240 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, ठीक है। यानी क्या हुआ, प्रॉपर्टी क्लास 4.6 का अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ कितना मिला 400 और यील्ड टेंसाइल स्ट्रेंथ कितना मिला 240। यानी किसी बोल्ट पे जब टेंसाइल लोड लगाएंगे तो 240 न्यूटन तक, 240 न्यूटन प्रति एम एम तक क्या होगा वो, उसमें उसको लोड लगाएंगे तो यील्डिंग होगा, लेकिन लोड हटाने के बाद वो अपने अवस्था में आ जाएगा, है ना। लेकिन 240 के बाद इस पर लोडिंग कर देंगे तो क्या हो जाएगा, उसमें कुछ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ जाएगा। और अल्टीमेट 240 से अधिक लोड करेंगे तो बोल्ट में क्या आ जाएगा, कुछ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ जाएगा। लेकिन लोड बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे और 400 के बाद 400 के जैसे थोड़ा भी अधिक लोड लगाएंगे ये क्या हो जाएगा, ब्रेक कर जाएगा, यानी टूट जाएगा। तो अल्टीमेट टेंसाइल जैसे समझिए ये हो गया आपका बोल्ट, ये क्या हो गया आपका बोल्ट, ठीक है, ये क्या हो गया आपका बोल्ट हो गया। इस पर क्या लगा दिए हम, टेंसाइल लोड लगा दिए। इस पर क्या लगा दिए, टेंसाइल लोड। भाई लोड का मान बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे, कहाँ तक बढ़ाएंगे आपका 240 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। यहाँ तक लोडिंग किए, फिर अनलोडिंग किए, आपका जो बोल्ट था थोड़ा बहुत डिफॉर्मेशन दिया, अनलोडिंग करते क्या हो जाएगा, अपने प्रारंभिक अवस्था में आ जाएगा। लेकिन 240 से ज़्यादा लोड लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें कुछ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ जाएगा, है ना, वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा मुड़ जाएगा। लेकिन लोड का मान बढ़ाते बढ़ाते जब 400 से अधिक जाएंगे, क्योंकि उसकी अधिकतम क्षमता कितनी है तनन 400 का, है ना, तो 400 से अधिक जाएंगे तब क्या हो जाएगा, मेंबर टूट जाएगा, यानी अल्टीमेट यानी चरम है, ठीक है। तो आपको समझ आया होगा। एक क्वेश्चन है, देखिए अब क्या हुआ ना, बेयरिंग टाइप ऑफ बोल्ट खत्म हो गए हैं। हम अगला नेक्स्ट लेक्चर में क्या पढ़ेंगे, फ्रिक्शन कनेक्शन, है ना, फ्रिक्शन में पढ़ेंगे। तो क्वेश्चन आपके लिए है कि 8.6 प्रॉपर्टी क्लास का, क्लास का एफ यू बी और एफ वाई बी दोनों क्या करना है आपको, कमेंट करना है। क्या करना है आपको, 8.6 प्रॉपर्टी क्लास का एफ यू बी भी बताना है कितना होगा और एफ वाई बी भी बताना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। बताइएगा लेक्चर कैसा लगा, समझ आया कि नहीं आया, ठीक है। तो आगे का लेक्चर आएगा जल्दी।